श्रीमत भगवद गीता अध्याय तेरा प्रकृती, पुरुष तथा चेतना भक्त गणों आज के इस वीडियो में हम सुनेगे भगवान कृष्ण के मुख से निकली अमृत्वानी श्रीमत भगवद गीता का अध्याय तेरा यथा रूप में सभीष लोकों को आप संस्कृत में स्क्रीन पे देख सकेंगे और उसका अर्थ सुन सकेंगे अगर आप इस प्रकार के वीडियो के नियमित अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल कृष्ण भावना को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें तो आएए प्रारंब करते हैं श्रीमत भगवाद गीता अध्याय तेरा अर्जुन ने कहा हे कृष्ण मैं प्रकृती एवं पुरुष क्षेत्र एवं क्षेत्रग्य तथा ज्यान एवं गेय के विशय में जानने का इच्छुख हूँ श्री भगवान ने कहा हे कुंति पुत्र ये शरीर क्षेत्र कहलाता है और इस क्षेत्र को जानने वाला क्षेत्रग्य है हे भरतवन्शी सब क्षेत्रों में क्षेत्रग्य, अर्थात जीवात्मा भी मुझे ही जानो और क्षेत्र क्षेत्रग्य को, अर्थात, विकार सहित प्रकृती और पुरुष का जो तत्व से जानना है, वो ज्यान है, ऐसा मेरा मत है अब तुम मुझसे ये सब संक्षेप में सुनो की कर्मक्षेत्र क्या है? ये किस प्रकार बना है? इसमें क्या परिवर्तन होते है? ये कहां से उत्पन होता है? इस कर्मक्षेत्र को जानने वाला कौन है? और उसके क्या प्रभाव है? विभिन वैदिक ग्रंथों में विभिन रिशियों ने कारेकलापों के क्षेत्र तथा उन कारेकलापों के ज्याता के ज्यान का वर्णन किया है इसे विशेश रूप से वेदांत सूत्र में कारेकारण के समस्त तर्क समेथ प्रस्तुत किया गया है पंच महाभूत, अहनकार, बुद्धी, अव्यक्त, दसों इंद्रिया तथा मन, पांच इंद्रिय विशय, इच्छा, द्वेश, सुख, दुख, संघात, जीवन के लक्षन तथा धैर्य, इन सब को संक्षेप में कर्म का क्षेत्र तथा उसकी अंताक्रियाय कहा जाता है विनम्रता, दंभींता, अहिंसा, सहिश्मुता, सरल्ता, प्रामानिक गुरु के पास जाना, पवित्रता, स्थिर्ता, आत्मसयम, इंद्रिय त्रिप्ती के विशयों का परित्याग, अहनकार का अभाब, जन, मृत्यू, व्रिधावस्था तथा रोग के दोशों की अनुभू एकांत स्थान में रहने की इच्छा, जन समूह से विलगाओ, आत्मसाक्षातकार की महत्ता को स्विकारना, तथा परमसत्य की दार्शनिक खोज, इन सबको मैं ग्यान घोशित करता हूँ, और इनके अतिरिक्त जो भी है, वो सब अग्यान है, अब मैं तुम्हें गेय के वि सिर, तथा मूह, तथा उनके कान सर्वत्र है, इस प्रकार परमात्मा सभी वस्तुओं में व्याप्त होकर अवस्थित है, परमात्मा समस्त इंद्रियों के मूल स्त्रोथ है, फिर भी वे इंद्रियों से रहित है, वे समस्त जीवों के पालन करता होकर भी अनासक्त है, वे वे भौतिक प्रकृति के समस्त गुणों के स्वामी है। वे भौतिक अंधकार से परे हैं और अगोच हैं। वे भौतिक प्रकृति के साथ उसकी संगती के कारण है। तो भी इस शरीर में एक दिव्य भौता है जो ईश्व है, परम स्वामी है और साक्षी तथा अनुमती देने वाले के रूप में विद्यमान है और जो परमात्मा कहलाता है। जो व्यक्ति, प्रकृति, जीव तथा प्रकृति के गुणों की अंताक्रिया से संबंधित इस विचारधारा को समझ लेता है, उसे मुक्ती की प्राप्ती सुनिश्चित है। उसकी वर्तमान स्थिती चाहे जैसी हो, यहाँ पर उसका पुनरजन नहीं होगा। कुछ लोग परमात्मा को ध्यान के द्वारा अपने भीतर देखते हैं, तो दूसरे लोग ज्यान के अनुशिलन द्वारा और कुछ ऐसे हैं जो निश्काम करमयोग द्वारा देखते हैं, ऐसे भी लोग हैं जो यदिपी आध्यात में ज्यान से अवगत नहीं होते, पर अन आद्मान्लो की चर तभा अचर जो भी तुम्हें अस्तिव में दिख रहा है वो कर्मक्षेत्र तभण क्षेत्र के ग्याता का स laying मात्र है जो परमात्मा को समझ़् शरीरों में आत्मा के साथ देगता है और जो यह समझता है कि इस नश्वर शरीर के भीतर न तो आत्मा नहीं परमात्मा कभी भी बिनश्ट होता है वही वास्तव में देखता है जो व्यक्ति परमात्मा को सर्वत तथा प्रत्यक जीव में समान रूप से वर्तमान देखता है वह अपने मन के द्वारा अपने आपको भ्रष्ट नहीं करता, इस प्रकार वद्दिव्य गंतवी को प्राप्त करता है, जो ये देखता है कि सारे कारिय शरीर द्वारा संपन में किये जाते हैं, जिसकी उत्पत्ति प्रकृती से हुई है, और जो देखता है कि आत्मा कुछ भी नहीं करता वही यथार्त में देखता है जब विवेक्वान व्यक्ति विभिन भौतिक शरीरों के कारण विभिन स्वरूपों को देखना बंद कर देता है और यह देखता है कि किस प्रकार जीव सर्वत्र फेले हुए है तो वह ब्रह्म बोध को प्राप्त होता है पि आकाश सर्वव्यापी है किन्तु अपनी सूक्षम प्रकृती के कारण किसी वस्तु से लिफ्ट नहीं होता इसी तरह ब्रहमद्रिष्टी में स्थित आतमा शरीर में स्थित रहते हुए भी शरीर से लिफ्ट नहीं होता हे भरत पुत्र जिस प्रकार सूर्य अकेले इस सारे भ्रमान्ट को प्रकाशित करता है उसी प्रकार शरीर के भीतर स्थित एक आत्मा सारे शरीर को चेतना से प्रकाशित करता है जो लोग ज्यान के चक्षों से शरीर तथा शरीर के ग्याता के अंतर को देखते हैं और भव बंधन से मुक्ति की विधी को भी जानते हैं। उन्हें परम लक्ष प्राप्थ होता है। इसी के साथ श्रीमत भगवत गीता का अध्याय तेरा समाप्थ होता है। अध्याय 14 में हम समझेंगे प्रकृति के तीन गुणों के बारे में। हरे रामा हरे कृष्णा